चलो बेटा, तो हिस्ट्री की बात अगर करें, हिस्ट्री सबसे पहली बात, दो तीन बात क्लास टेन की हिस्ट्री में कि एक भी बच्चा रटेगा नहीं। क्लियरली सुन लो बेटा लोग, एक भी स्टूडेंट यहाँ पर रटेगा नहीं, ठीक ना। नंबर दो नंबर कम आए दिक्कत नहीं, कहीं नहीं रुकिएगा आप, एकदम आगे बढ़ते चले जाएंगे, कोई चिंता नहीं है, ठीक है। दो नंबर कम आए, अस्सी के जगह सेवेंटी एट आए चलेगा, सेवेंटी फाइव आ जाए चलेगा, सेवेंटी आ जाए तो भी चलेगा, रटना नहीं है। हम चाह रहे हैं कि वो रट कर ना आए, ठीक। आप चीज़ों को समझें, क्योंकि धीरे धीरे आपका दायरा बढ़ेगा, धीरे धीरे आपका लेवल बढ़ेगा, तो एनालाइज करने सीखना होगा आपको, है ना। तो सबसे पहली बात कि कोई रटेगा नहीं हिस्ट्री, और हिस्ट्री नहीं, ज्योग्राफी, पॉलिटी, कुछ भी नहीं। जहां याद करना होगा वहां पर हम बोलेंगे, ऐसा कोई है नहीं, लेकिन फिर भी अगर कहीं पर याद करने की जरूरत होगी तो वहां पर हम आपको बोलेंगे, तो कोई रटेगा नहीं, एक नंबर बात। दूसरी बात, नोट्स जो आप प्रिपेयर करेंगे, कैसे नोट्स प्रिपेयर करेंगे, हम जो आपको बताएंगे यहाँ पे कंटेंट हम आपको जो देंगे, और उसके बाद आप एनसीईआरटी बुक को फॉलो करेंगे, दोनों कंटेंट को आपस में मिलाएंगे और उसके बाद आप नोट्स प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। मतलब उसमें मेरे भी कंटेंट रहेंगे, एनसीईआरटी का भी मदद लीजिएगा, ठीक, और कुछ हो सके तो आप अपने तरीके से भी उसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन वो कब करेंगे आप, जब आपको चीज़ें समझ में आएंगी। तो आपको नोट्स बनाने में थोड़ा समय देना होगा, और अभी मौका है देने का, अभी दे लो, है ना। इससे क्या होगा कि बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी, आपका, आप, आप, आपके अंदर बहुत सारी चीज़ें डेवलप हो जाएंगी। अब रही बात हिस्ट्री की, हिस्ट्री होता क्या है, किसी क्लास की हिस्ट्री हो, हिस्ट्री दो चीज़ें करती है बेटा, हिस्ट्री दो चीज़ें करती है। एक, एक जो करती है वो करती है परिवर्तन। परिवर्तन मतलब चेंजेस। हिस्ट्री क्या सिखाती है? चेंजेस, परिवर्तन। आज जो हम टी शर्ट पहने हुए हैं, क्या जिस समय मानव सभ्यता शुरू हुई थी उस समय टी शर्ट चलता था? नहीं, ये बदलाव हुआ है, ये चेंज हुआ है। अब ये चेंज कैसे हुआ है, अगर मुझे ये जानना है तो हमको इतिहास के पन्ने पलटने होंगे। बात समझ में आ रही है ना? चेंजिंग। आज से 20 साल पहले जो स्थिति नहीं था, आज वो स्थिति है। कैसे हुआ, इतिहास बताएगा, ठीक। तो एक जो सबसे बड़ी बात है हिस्ट्री में, वो क्या करती है? परिवर्तन करती है। और आपको यही चीज को सीखना है कि पहले क्या था और उसका प्रभाव आज कैसे पड़ रहा है, कहां कहां पड़ रहा है। बात समझ में आ रही है? कनेक्ट करना बेटा, कनेक्ट करने सीखना होगा, जोड़ने सीखना होगा, प्रेजेंट को पास्ट से, ये करना पड़ेगा, तब जाकर के आपको फायदा मिलेगा हिस्ट्री से, तब जाकर के आप कहेंगे कि हाँ रियलिटी में आप पढ़ाई किए हैं। तो आपको कनेक्ट करना होगा चीजों को। बात समझ में आ रही है ना? जो अगर फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ है, रशियन हुआ है, या यूरोप में कोई रिवॉल्यूशन हुआ है, तो उसका इफेक्ट आज क्या कैसे पड़ रहा है, और उस रिवॉल्यूशन के कारण आज का क्या उसको हम कनेक्ट कर सकते हैं, आज की चीजों को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो हम लोग करेंगे। तो ध्यान रखिएगा कि जब भी हम लोग हिस्ट्री शुरुआत करेंगे, हमको किस चीज पे फोकस करना है? परिवर्तन पे। क्यों? क्योंकि।